Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. So इस वीडियो में हम देखेंगे Epidemiological Traid. इसमें क्या होता है कि इसमें तीन ट्राइड से जो है बना हुआ होता है, एजेंट, होस्ट और एनवायरनमेंट। तीन चीज़ें इसमें इन्वॉल्व हैं, एनवायरनमेंट, एजेंट और होस्ट। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं एजेंट। एजेंट क्या होता है? It refers to an infectious micro organism और पैथोजन। ये उस इन्फेक्शियस माइक्रो ऑर्गेनिज्म या पैथोजन को कहते हैं, मतलब किसी भी ऐसे एजेंट हम उसको कहते हैं कि जो, जो है बीमारी को कैरी करता है, जो हमारे पास कैरी उसको लेके आता है, ठीक है। जैसे भी कोई भी वायरस हो गया, बैक्टीरिया हो गया, पैरासाइट हो गया या कोई भी माइक्रोब हो गया, ये वो हैं जो डिजीज़ को कैरी करते हैं जिसकी वजह से हमें इन्फेक्शन होता है। उसके बाद बारी आती है host. It refers to the human who can get the disease. Host यानी कि ह्यूमन बॉडी या कोई भी वो इंडिविजुअल जिसको डिजीज़ होती है। A variety of risk factors can influence an individual exposure, susceptibility or response to a causative agent. Susceptibility and response to an agent are influenced by factors such as. तो क्या होता है कि रिस्क फैक्टर होते हैं बहुत सारे, ऐसे इंडिविजुअल होते हैं जो एक्सपोजर में आते हैं, जिनको होने की चांसेस रहते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहला फैक्टर है जेनेटिक कंपोजिशन। कई बार जेनेटिक कंपोजिशन की वजह से हमें जो है डिजीज़ हो जाती हैं। उसके बाद आता है न्यूट्रिशनल एंड इम्यूनोलॉजिकल स्टेटस। अगर हमारा न्यूट्रिशनल लेवल लो है तो हमें न्यूट्रिशनल डिसऑर्डर हो सकता है। इम्यूनोलॉजिकल स्टेटस अगर ख़राब है तो हमारा इम्यूनिटी अच्छे से वर्क नहीं करेगी और हम जल्दी से जल्दी जो है बीमार होते रहेंगे, कोप अप नहीं कर पाएँगे डिजीज़ के साथ। एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर, एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर भी जो हमारी बॉडी का जो भी स्ट्रक्चर है एनाटॉमिकली, कि हाँ कोई चीज़ अगर प्रेजेंट नहीं है, मतलब किसी का कोई हाथ नहीं है या कोई और प्रॉब्लम है, कोई और एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर जो है प्रॉपर नहीं है, तो वो चीज़ भी जो है प्रॉब्लम देती है, डिजीज़ कोजिंग होती है। प्रेजेंस ऑफ डिजीज़ और मेडिकेशंस, अगर आप, आपको कोई इतनी बड़ी डिजीज़ है जो पहले से ही है आपको, वो क्योरेबल ही नहीं हो रही, या फिर आप बहुत ज़्यादा मेडिकेशंस ले रहे हो किसी चीज़ के रिगार्डिंग, तो वो भी क्या करते हैं, वो भी जो है रिस्क फैक्टर्स होते हैं। उसके बाद साइकोलॉजिकल मेकअप, अगर आपका माइंड जो है वो ठीक नहीं रहता, अगर आप जो है ठीक नहीं हो, मेंटली हेल्दी नहीं हो, तो वो चीज़ भी जो है एक रिस्क फैक्टर की तरह वर्क करती है। And the last is environment. Environment क्या होता है, ये एक एक्सटर्नल फैक्टर है जो अफेक्ट करता है एजेंट के काम को। This factor include physical factor such as climate, biological factor such as insects and socio economic factor such as crowding, sanitation and the availability of health services. Environment में क्या होता है कि जैसे कि आप देख रहे हो कि इन्वायरमेंट में आता है एक्सटर्नल फैक्टर्स जो हमें अफेक्ट करते हैं। मान लो कि अगर क्लाइमेट जो है वो अच्छा नहीं है, बायोलॉजिकल फैक्टर्स इतने ज़्यादा हो रहे हैं, तो इंसेक्ट आ सकते हैं। अगर क्लाइमेट यानी कि मान लो बारिश का मौसम है, तो आपको पता है कि बारिश होने के बाद मॉस्किटो कितने होते हैं, तो वो डिजीज़ फैलाते हैं, तो उनका जो है इफ़ेक्ट पड़ता है। उसके बाद आप बात करें सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स की, तो कहीं पे बहुत ज़्यादा क्राउडिंग में लोग रहते हैं, जैसे कि हम बात करते हैं स्लम एरियाज़ के, तो वहाँ पे कितने सारे लोग रहते हैं, वहाँ पे ना तो सफाई होती है ना कुछ और होता है। और हेल्थ सर्विसेज वहाँ पे किस लेवल पे अवेलेबल है, अवेलेबल है भी या नहीं है, वो चीज़ें भी जो है बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं।